जय हिंद यूपीएसआई के साथियों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। देखिए, नए ईयर के साथ साथ आप लोगों के लिए नए नए खुशियां आ रही है, नए नए बड़े बड़े अपडेट आ रहे हैं। कल के डेट में आप लोगों को जो है आपके Training से रिगार्डिंग पेपर में अपडेट देखने को मिला था और आज जो है अनऑफिशियल ही है, लेकिन ऑफिशियल एक लेटर आपको देखने को मिलेगा। में आपका जो Training है इकतीस तारीख से प्रस्तावित बताई जा रही है, मतलब इकतीस जनवरी से। और वो लेटर देखिएगा तो बिल्कुल जो लेटर है आपको बिल्कुल वो ऑथेंटिक लेटर लगेगा, मतलब एक ऑफिशियल लेटर की तरह आपको देखने को मिलेगा। अभी तो इस लेटर की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन आप उस लेटर से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप लोगों का जो Training है इकतीस तारीख से बिल्कुल होगी। और आप लोगों का उम्मीद है कि ज्वाइनिंग लेटर 20 तारीख, 15 से 20 तारीख के बीच में दे दिया जाए। लेकिन वही है कि मैंने जेटीसी के बारे में चर्चा किया था, तो जेटीसी यदि आप लोगों का होगा तो आप लोगों का ज्वाइनिंग 5 से 10 तारीख तक करवा दिया जाएगा, अगर जेटीसी इंट्रोड्यूस किया जाता है यूपीएसआई के लिए। तो यदि जेटीसी नहीं होगा तो आपका जो ज्वाइनिंग है हो सकता है 20-25 तक कराई जाए, मतलब लास्ट लास्ट तक चार दिन पाँच दिन आपको समय दिया जाए, फिर आपको जो है Training सेंटर पे भेज दिया जाए। अभी देखिए उस लेटर में आप पढ़िएगा तो काफ़ी सारा चीज़ आपको देखने को मिलेगा। जैसे आपका जो Training है पुलिस एसी की जो वाहिनियाँ होती है वहाँ भी आपकी Training कराई जाएगी। साथ साथ जो Daroga की Training सेंटर है, पीटीएस है, ये सब है, यहाँ पे भी आप लोगों की Training कराई जाएगी। तो उससे दो तीन चीज़ों की पुष्टि हो रही है। लेटर से आपको तमाम चीज़ों के बारे में जानकारियाँ मिलेगी और ये भी उसमें आपको ये चीज़ देखने को मिलेगा कि Training कराने के लिए जो भी इक्विपमेंट्स वगैरह हैं वो सब रेडी है कि नहीं, वो सब तैयार है कि नहीं, हर Training सेंटर पे वो अवेलेबल है कि नहीं, उसके बारे में भी रिपोर्ट रिकॉर्ड मांगा गया है। खैर, इसके बारे में तो जो है आपको पहले भी बहुत सारा अपडेट देखने को मिल चुका है कि सभी जगह से जो है Training कराने के लिए जो भी इक्विपमेंट्स होते हैं उससे रिगार्डिंग हर Training सेंटर से ये चीज़ मांगा गया है। तो उस लेटर में ये भी चीज़ आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। बाकी सब कुछ फिट है और इकतीस तारीख से जो है आप लोगों का Training चालू होने वाला है। तो आप लोग बस दिल थाम के रखो, नए साल में जो है काफ़ी अच्छा आप लोगों को गुड न्यूज़ देखने को मिलेगा। जनवरी में आपको Training पे चला ही जाना है बिल्कुल। के अनुसार से जो है यही आपको एक बड़ी अपडेट है। इसके साथ कोई भी फर्दर अपडेट आता है तो तुरंत आपको अपडेट किया जाएगा। बाकी अभी भी आपको जो है बच बचा के रहना है और एक्सीडेंट वगैरह से बच कर रहना है, साथ साथ झगड़ा झंझट से भी बच कर रहना है, खाना पीना है बिल्कुल मस्त रहना है और ज़्यादा टेंशन वेंशन नहीं लेना है, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले कोई नेक्स्ट अपडेट में। जय हिंद, वंदे मातरम।